नमस्कार, मैं हूँ अभिषेक चतुर्वेदी। धर्म कर्म में आपका स्वागत है। बात करते हैं आज के पंचांग की।
रविवार 24 दिसंबर 2023, शुभ विक्रम संवत 2080, संवत्सर का नाम पिंगल, शाके संवत 1945, हिजरी संवत 1445, मुस्लिम मास जमादी उल सानी 10, अयन उत्तरायण, ऋतु शिशिर, मास मार्गशीर्ष पक्ष शुक्ल।
अब आपको बताते हैं आज की तिथि के साथ ही बताते हैं कि ये किस तरह आपके लिए फलदायी होने वाली है।
शुभ तिथि त्रयोदशी जया संज्ञक तिथि अंतरात अगले दिन सूर्योदय पूर्व प्रातः पाँच सैंतालीस तक, तदुपरांत चतुर्दशी रिक्ता संज्ञक तिथि होगी। त्रयोदशी तिथि में जनेऊ को छोड़कर समस्त शुभ व मांगलिक कार्य, यात्रा प्रवेश, युद्ध, वस्त्र अलंकार आदि समस्त कार्य शुभ कहे गए हैं।
और अब बात करते हैं नक्षत्रों की। नक्षत्रों का कैसा योग बन रहा है, इनका क्या फल रहने वाला है, आप पर क्या असर रह सकता है।
नक्षत्र कृतिका मिश्र व अधोमुख संज्ञक नक्षत्र रात्रि नौ उन्नीस तक, तदनंतर रोहिणी ध्रुव व धर्मुख संज्ञक नक्षत्र है। कृतिका नक्षत्र में सभा, साहस, अग्नि ग्रहण, शत्रु मर्दन, विवाह, विवाद व लोहा संबंधी कार्य, रोहिणी नक्षत्र में पौष्टिक विवाह आदि मांगलिक कार्य, देवगृह व मांगलिक कार्य आदि करने चाहिए।
और अब बताते हैं आज के योग के बारे में। जान लीजिए आज कौन सा विशिष्ट योग है।
योग साध्य नामक नैसर्गिक शुभ योग अंतरात पाँच इकतालीस तक, तदनंतर शुभ नामक नैसर्गिक शुभ योग होगा जो शुभ कार्यों के संपादन के लिए शुभ है। विशिष्ट योग रवि योग नामक शक्तिशाली शुभ योग रात्रि नौ इक्कीस से है। रवि योग में सभी कार्य शुभ व सिद्ध होते हैं। करण कौलव नामकरण शाम छह दस तक, तदनंतर तैतल व गरादिकरण रहेंगे।
अब बात करते हैं आज के व्रतोत्सव, त्योहार और विशेष आयोजनों की।
व्रतोत्सव आज प्रदोष व्रत, राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस तथा महापात दोपहर बारह आठ से शाम छह बावन तक।
और अब नजर डालते हैं चंद्रमा की स्थिति पर, राहु काल पर और जानते हैं दिशाशूल के बारे में।
चंद्रमा चंद्रमा वृष राशि में संपूर्ण दिवारात्रि है। ग्रह राशि नक्षत्र परिवर्तन, शुक्र वृश्चिक राशि में प्रवेश अंतराल छह पैंतालीस पर। दिशाशूल रविवार को पश्चिम दिशा की यात्रा में दिशाशूल रहता है। चंद्र स्थिति के अनुसार आज दक्षिण दिशा की यात्रा लाभदायक व शुभप्रद है। राहुकाल मध्यमान से शाम साढ़े चार बजे से शाम छह बजे तक राहुकाल वेला में शुभ कार्यक्रम यथासंभव वर्जित रखना हितकर है। वार कृत्य कार्य रविवार को सभी स्थिर संघक कार्य यथा राज्याभिषेक, पद ग्रहण करना, ललित कला सीखना, नाचना गाना, पशु क्रय विक्रय, औषध व जड़ी बूटी का संग्रह करना व उनका प्रयोग धातु सोना आदि शिक्षा दीक्षा लेना देना तथा मंत्रोपदेश यज्ञादि कार्य करने योग्य है।
बात करते हैं शुभ मुहूर्त और श्रेष्ठ चौघड़िए की।
शुभ मुहूर्त उपर्युक्त शुभाशुभ समय, तिथि, वार, नक्षत्र व योगानुसार आज किसी शुभ मांगलिक कार्य आदि के शुभ व शुद्ध मुहूर्त नहीं है। श्रेष्ठ चौघड़िया आज प्रातः आठ चौंतीस से दोपहर बारह छब्बीस तक क्रमशः चरलाभ व अमृत तथा दोपहर बाद एक तियालीस से अपराह्न तीन एक तक शुभ के श्रेष्ठ चौघड़िए हैं जो आवश्यक शुभ कार्यक्रम के लिए अति उत्तम है तथा बारह पाँच से दोपहर बारह सैंतालीस तक अभिजीत नामक श्रेष्ठ मुहूर्त है जो आवश्यक शुभ कार्यक्रम के लिए अति उत्तम है।
आज जन्म लेने वाले बच्चों की राशि और स्वभाव के बारे में भी बताते हैं आपको।
आज जन्म लेने वाले बच्चे, आज जन्म लेने वाले बच्चों के नाम ई, उ, ए, ओ, वा आदि अक्षरों पर रखे जा सकते हैं। इनकी जन्म राशि वृष है, वृष राशि के स्वामी शुक्र हैं। इनका जन्म स्वनपात से है। समानतः ये जातक बुद्धिमान, आशावादी पर लोभी, प्रसिद्ध, तेजस्वी, दिखने में भव्य, व्यक्ति को अपना बनाने में होशियार, चालाक और वाचाल होते हैं। इनका भाग्योदय उनतीस वर्ष की आयु के बाद होता है। वृष राशि वाले जातकों को स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए। काम धंधे में किसी प्रकार के धोखे से बचकर चलना चाहिए। माता की अवज्ञा ना करें।
तो पंचांग, ग्रह, नक्षत्र, चौघड़िया आदि के बारे में जाना आपने। खास ध्यान देने वाली बात यह है कि ग्रह नक्षत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर भरोसा रखते हैं। ईश्वर से कामना करते हैं कि आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।